वीडियो देखने वाले आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। टर्की और Saudi Arabia के रिलेशन दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहे हैं। अब तो जो Saudi Arabia के निवासी है, जो Saudi Arabia के लोग हैं, वो ये कैंपेन शुरू कर दिए हैं कि बायकॉट टर्की गुड्स। जी हाँ, टर्की का जो भी गुड्स आता है Saudi Arabia में उसको बायकॉट करो, मतलब इकोनॉमिकली टर्की को चोट पहुंचाओ। ये सारी सिचुएशन हुआ क्या है, और ये बातें कोई ऐरे गहरे आदमी ने नहीं बोला, ये बातें जो Saudi Arabia के चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष हैं उन्होंने ये बातें बोली है, जो कि बहुत बड़ी बात है, क्योंकि Saudi Arabia में कोई भी पोस्ट बिना वहां के राजा के बिना रह नहीं सकते। तो अगर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोग अगर ये बात बोल रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं ये गवर्नमेंट की सहमति है। अब ये सारी सिचुएशन हुआ क्या है मैं ये बताता हूं। देखिए, दोनों टर्की और Saudi Arabia हिस्टोरिकली फ्रेंड नहीं रहे हैं। ये बात 1818 में शुरू होती है, जब Saudi Arabia के एक राजा को टर्की ने पकड़ के लाया या टर्क्स ने पकड़ के लाए और उनको मार दिया गया सड़कों पे, या जो भी है उनको मार दिया गया। ये लड़ाई तब से शुरू हुई। हालांकि अब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद टर्की और Saudi Arabia के बीच रिलेशन बने, ऐसा नहीं है कि रिलेशन नहीं बने, दोनों के बीच रिलेशन बने। और जब रिलेशन बने तो दोनों के बीच व्यापार भी होता है। जी हाँ, और व्यापार के क्रम में क्या है कि देखिए, जो टर्की है, टर्की अपने आप को इस्लामिक वर्ल्ड का लीडर दिखाना चाहता है, जबकि जो गल्फ की कंट्री है उस पे, गल्फ की कंट्री नहीं, बहुत सारे या ज़्यादातर मुस्लिम मेजोरिटी जो कंट्री है उस पे Saudi Arabia का प्रभुत्व चलता है। जी हाँ, क्योंकि Saudi Arabia पैसे से धनी देश है, तेल के कारण हो और टूरिज्म के भी कारण हो, लोग वहां उम्रा करने या जो भी है मक्का मदीना जाते हैं वो आप सभी जानते हैं, तो उससे भी टर्की Saudi Arabia को पैसा आता है। तो पहले क्या था, ऑटोमन साम्राज्य का हेड हुआ करता था टर्की, लेकिन जब खिलाफत खत्म हुई तो फिर उसकी वो वो तूती नहीं रही और यूरोप का मरीज भी कहा जाने लगा टर्की को। आप सभी जानते हैं यूरोप का मरीज भी टर्की को कहा जाता है। तो अब क्या हुआ है कि टर्की चाहता है कि Saudi Arabia से कंट्रोल कैसे भी लिया जाए मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री का, और अब वो एक नया ब्लॉक बनाना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ मिलके। हालांकि पाकिस्तान का नट बोल्ट कस दिया गया टर्की Saudi Arabia के द्वारा, जी हाँ, फिर भी चूंकि Saudi Arabia टर्की पाकिस्तान को सपोर्ट करता है कश्मीर वाले इश्यू में, तो पाकिस्तान उसके पिछलग्गू हो गया है, और पाकिस्तान को कोई कुछ भी दे दे तो पाकिस्तान उसके पिछलग्गू हो जाता है, ये बात भी सच है।
अभी ये सिचुएशन अराइज, हालांकि ऐसी भी खबरें हैं कि जो भी सामान Saudi Arabia के समुद्र के पोर्ट से टर्की का गुजरता है, Saudi Arabia उसको बेवजह कुछ दिनों के लिए रोक देता है। जी हाँ, मतलब डिले करता है उसका, और डिले करने के कारण ऑब्वियसली है time is directly proportional to cost. जी हाँ, वो तो अगर टाइम और कॉस्ट का सीधा रिलेशनशिप है तो उससे कॉस्ट भी बढ़ती है। और अब आजकल के दिनों में ऐसी भी परिपाटी चल पड़ी है कि जहां भी Saudi Arabia का इंटरेस्ट हो, टर्की का इंटरेस्ट हो, Saudi Arabia के इंटरेस्ट के खिलाफ हो जाता है। ऑब्वियसली है, जब आप जिससे लड़ाई पालोगे तो ये सारी चीजें होंगी ही होगी। और अब टर्की के जो लोग हैं, सॉरी जो Saudi Arabia के लोग हैं, वो टर्की के गुड्स को बाइकआउट करना शुरू कर दिए हैं और ये कैंपेन शुरू हो गया है जो कि टर्की को चोट पहुंचाएगा, क्योंकि एक अच्छा खासा व्यापार होता है टर्की और Saudi Arabia के बीच। और भी बातें हैं, इजराइल और गल्फ कंट्री के बीच रिलेशन दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है, उसका एक कारण टर्की भी है, ईरान भी है, टर्की भी है, तो दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है, जिसके कारण क्या हुआ कि देखिए एक किस तरह का हिपोक्रेसी है। टर्की का ऑलरेडी रिलेशनशिप है, टर्की पहला मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री में से एक है जिसके साथ सबसे पहला इजराइल का रिलेशन बना। लेकिन अब जब दूसरे मुस्लिम कंट्री बनाने लगे हैं तो चूंकि कुछ ऐसे भी मुस्लिम कंट्री हैं जो जिनके कहीं जिनका शासक कभी भी फलस्तीन का सपोर्टर है, या कहे फलस्तीन का सपोर्टर तो ज़्यादातर मुस्लिम कंट्री है, लेकिन उस समस्या का समाधान चाहता है, क्योंकि ऑलरेडी इतने साल गुजर गए इजराइल बनने के बाद, अभी तक इसका कोई समाधान नहीं हुआ, तो कितने दिनों के इस समस्या से जूझा जा सकता है, जबकि विश्व के सभी देश एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। तो टर्की ने अब क्या बोल दिया है, आप सभी जानते हैं, टर्की ने बोला कि ये लोग धोखा दे रहे हैं फलस्तीनियों को, गल्फ कंट्रीज वाले। तो Saudi Arabia के, देखिए टर्की को अब कितना घाटा होगा मैं उस पर बताता हूं कि Saudi Arabia में गुड्स का बायकॉट जो होगा सो तो होगा, लेकिन साथ ही साथ जो Saudi Arabia के प्रभुत्व वाले देश है, लाइक यूएई हो गया, बहरीन हो गया, और भी सारे कंट्री है जहां Saudi Arabia का चलता है, ये कहे Saudi Arabia का जहां सुप्रीमेसी है, वो लोग भी बायकॉट करना शुरू करेंगे। और ये इंडिया के लिए फायदेमंद है क्योंकि टर्की भी हमारे लिए कुछ कर नहीं रहा है। जी हाँ, टर्की भी पाकिस्तान का सपोर्ट करता है और अनाप शनाप स्टेटमेंट देता है, तो इंडिया के लिए फायदेमंद है। और ऑब्वियसली है, जब टर्की का बाजार जाएगा तो इंडिया, चूंकि हम भी डेवलपिंग कंट्री हैं, हम अपना सामान बेचेंगे क्योंकि जो गल्फ कंट्री है उससे हमारा रिलेशन अच्छा है। तो ये सारी सिचुएशन थी, मैंने बोला। हालांकि इजराइल के साथ भी अब टर्की को बन नहीं रहा है। जी हाँ, अब तो हद तो तब हो गई जब बहुत सारे स्टेटमेंट इजराइल के खिलाफ भी देना शुरू कर दिए हैं ये लोग, जबकि इजराइल ने अपना ड्रोन तक बेचे थे टर्की को। जी हाँ, इजराइल ने अपना ड्रोन तक बेचे थे टर्की को, यही इन्हीं के प्रधानमंत्री के कार्यकाल में, जी हाँ, एर्दोगन के।
सॉरी प्रेसिडेंट जो एर्दोगन पहले एक, एक ज़माने में प्रधानमंत्री भी होते थे, ऐसा नहीं कि नहीं, बाद में वो पोस्ट वोस्ट जो भी है। तो अब ये क्या है, टर्की को एक ऐसी छतरी के नीचे ले जा रहे हैं, विश्व शांति के लिए एर्दोगन खतरा पैदा कर रहे हैं। जी हाँ, और मैं अभी भी सभी, मैं इससे पहले भी एक वीडियो में बोला था कि मैं नेटो कंट्री को भी बोलूंगा कि आपके छतरी के नीचे टर्की जिस तरह की हरकतें कर रहा है वो विश्व शांति के लिए खतरा है। तो जो भी नेटो सदस्य देश है उनको भी सोचना चाहिए कि आखिर आप अपनी छतरी के नीचे रख के टर्की से कब तक ये सारी कामें करवाते रहेंगे और ये वर्ल्ड पीस के लिए खतरा है। तो कहीं ना कहीं कुछ एक्शन लीजिए जिससे टर्की पे लगाम लगाया जाए, नहीं तो इसको बाहर कर दीजिए, उसके बाद बहुत सारे कंट्री इसको सबक सिखा देंगे। जी हाँ, और मैं अभी भी कहता हूँ टर्की को लोगों को, उनसे कोई मेरी वो दुश्मनी नहीं है और किन्हीं से भी दुश्मनी नहीं है। जो सच्चाई है वो सच्चाई है कि आप अपने गवर्नमेंट को बोलिए कि ये कितनी अच्छी दुनिया है, लेकिन लड़ाई झगड़े, हर एक लड़ाई झगड़े में अपने टांग अड़ाने का मतलब क्या है कि ये आपके देश को तबाही के कगार पे ले जा रहे हैं। तो आप जो भी अभी तक मेरा वीडियो सुन रहे हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।